अगर सेवन करना चाहिए तो कैसे करना चाहिए और किस तरीके से करना चाहिए आज मैं इस वीडियो में सारी इंफोर्मेशन दूंगी आपको अगर आप हमारे चैनल पे नई आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी चलते हैं इस वीडियो की तरह सो फ्रेंड देखा गया है बहुत सी फीमेल्स परिशान रहती हैं कि हमें पेगनिंसी में अमरूत खना हमारे लिए सेफ है कि नहीं वैसे देखा गया है कि फीमेल्स को जादा तर पेगनिंसी में फल्फूर्ट का सेवन करना चाहिए फल्फूर्ट का सेवन करने से उनके बच्चों में अच्छे से ग्रोथ होती है और पाने की और इमिर्टी स्ट्रॉंग बनी रहती है मदर और बच्चे को दोनों को स्ट्रॉंग रहते हैं चलते हैं अमरूत खाना कैसे चाहिए और इसका सेवन कैसे चाहिए फर्स्ट है अम्रूत का ज्यादा सेवन करने से बहुत सी फीमेल्स को कोल्ड हो जाता है और कफ हो जाता है इस वज़े से वो अम्रूत को अवाइट कर देती है अम्रूद को आप अच्छे से चूले में या गेज पे भून के खाने से खासी और नजले से भी छुटकारा मिल सकता है इससे आप अपने अम्रूद का सेवन भी कर सकते हैं दूसरी बात अगर आप अम्रूद का सेवन करना चाहती हैं तो आपके लिए एक वर्दान सापिते जो फीमेल्स एड्मेंसी के दोरान स्वैलिंग और बीपी से सुगर से ऐसी चीजों से सामना करती हैं तो उन फीमेल्स को मैं यही एड्वाइस करूँगे उन्हें अम्रूद खाना चाहिए क्यूंकि अम्रूद में बिटामीन सी, बिटामीन ए और फोलिक एसिन भरपूर मातरा में होता है इसलिए अम्रूद का सेवन करने से फीमेल्स को बहुत सारी चीजों से लाब मिलता है और वही बीपी और सुगर कंट्रोल करने में हैल्प मिलती है ऐसी चीजों से आपको बचना चाहिए जो आपको और आपके बेबी को नुफसान होता है जैसे कि जंग फूद खाने से आपको गेस्टिक प्रोब्लम और ज़्यादा तर बेबी में ग्रोथ होने की संभवनाएं कम हो जाती है अम्रूद का सेवन करने से आपको और आपके बेबी को ज़्यादा तर इम्मिनिटी बनी रहती है और ज्यादा अम्रूद में पानी की मातरा होती है पेगनेंसी एक ऐसा नाजुक पल होता है जिसमें फीमेल ज्यादा तर बहुत चोग प्राइमी जिनकी डिलिवरी होने वाली होती है वो इन पलों को बहुत अच्छे से महसूस करती है कि हम क्या करें और क्या नहीं क्यूंकि उनको ये डर रहता है कि अगर हमने गलत चीज़ खा ली कहीं हमें पेगनेंसी में हमार अवोइट ओने का चांस तो नहीं हो जाए तो सौफ एगनेंसी में अमरूद खाने से आपको कोई प्रोब्लम नहीं होने वाली है अमरूद आप सेवन अच्छे से कर सकते हैं अमरूद का सेवन करने से आपको हर बीमारी और तकलीश से चुटकारण पा सकती है अम्रूद आपके लिए एक बरदान साबित है बच्चे के लंज, हड्डियां और आईस और माइन को सैट बना के रखता है अम्रूद खाने से बच्चे में ग्रोथ रहती है और बेवी में पानी की मात्रा मदर में बनी रहती है जो मदर इमुनिटी जिनकी स्ट्रॉंग नहीं है, वो वीक है और पानी की मात्रा उनमें काम है तो वो भी अम्रूद का सेवन जरूर करना चाहिए अम्रूद के सेवन करने से आपको बहुत सारिफायते मिल सकते है जो फीमेर्स प्राइमी में उनकी डिलिवरी पहले हो गई, वो सेकिंड में भी ऐसा नहीं होगा अगर वो अम्रूद का सेवन करेंगी तो डिलिवरी टाइम पे होगी और पहले अबोशन नहीं होने के चांस भी कम होते हैं वो बहुत है